हेलो स्टूडेंट्स, मैं Sanjay Kumawat IPS education hub Ranoli की ऑनलाइन क्लासेज में आपका स्वागत है। लास्ट वीडियो तक हमने हमारा चैप्टर समांतर श्रेणी की Exercise 5.3 के क्वेश्चन नंबर चार तक हल कर लिए हैं। अब है अपना क्वेश्चन नंबर पाँच। तो देखो क्वेश्चन नंबर पाँच क्या है। क्वेश्चन नंबर पाँच है कि एक समांतर श्रेणी के पहले इक्यावन पदों का योग ज्ञात कीजिए जिसमें द्वितीय तथा तृतीय पद क्रमशः है चौदह तथा अट्ठारह है। द्वितीय पद मतलब दूसरा पद तो कितना दिया हुआ है चौदह, जिसको हम क्या लिख सकते हैं ए प्लस डी बराबर चौदह। ये आ गया आपकी समीकरण नंबर एक। तीसरा पद क्या दिया हुआ है अट्ठारह, जिसको हम क्या लिख सकते हैं ए प्लस टू डी बराबर अट्ठारह। ये है समीकरण नंबर दो। अब एक समीकरण और दो समीकरण है आपकी, जिसमें से आपको ए और डी का मान निकालना है। तो समीकरण दो में से एक को घटाने पर, समीकरण दो में से एक को घटा दो तो ए प्लस टू डी बराबर अट्ठारह है, इसमें से हम घटा देते हैं ए प्लस डी को, तो माइनस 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 ए से तो ए कट जाएगा, दो डी में से डी को घटाएंगे तो डी आएगा, अठारह में से चौदह को घटाएंगे तो कितना आएगा चार, कितना आएगा चार। यह आ गया अपने पास में डी का मान। डी का मान रख दो किसी भी समीकरण में, तो डी का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर तो रख दो एक में, तो ए प्लस डी का मान चार बराबर चौदह, ए बराबर चौदह माइनस चार, तो ए का मान कितना आएगा दस, कितना आएगा ए का मान दस। अब हमें कितने पदों का योगफल निकालना है इक्यावन पदों का। एन का मान कितना है अपने पास में इक्यावन, तो एस एन बराबर एन बटा दो, दो A plus N minus one into D. यह है अपना एन पदों का योगफल निकालने का सूत्र। रख दो एन के स्थान पर तो कितना इक्यावन बराबर इक्यावन बट्टा दो, दो गुणा एक का मान कितना है दस प्लस इक्यावन माइनस एक गुणा डी का मान कितना है चार, तो इक्यावन बट्टा दो, दो को दस से गुणा करेंगे बीस प्लस इक्यावन में से एक उठाएंगे तो पचास गुणा चार, इक्यावन बट्टा दो, बीस प्लस पचास को चार से गुणा करेंगे तो आएगा दो सौ। तो इक्यावन बट्टा दो गुणा दो सौ प्लस बीस कितना हो जाएगा? दो सौ बीस। दो से काट देते हैं, कितना आएगा? एक सौ दस। तो एस इक्यावन बराबर इक्यावन गुणा एक सौ दस। इक्यावन को एक सौ दस से गुणा करो, इक्यावन को एक सौ दस से गुणा करेंगे तो आएगा पाँच हज़ार छः सौ दस। कितना आएगा? पाँच हज़ार छः सौ दस। तो अतः समांतर श्रेणी के, अतः समांतर श्रेणी के इक्यावन पदों का योगफल कितना आ रहा है? बराबर पाँच हज़ार छः सौ दस। ये है इसका क्या आंसर। ये था अपना क्वेश्चन नंबर पाँच। ये जो क्वेश्चन नंबर पाँच है इसी प्रकार का जो तीस जून को आपकी बोर्ड की एग्जाम हुई है उसमें क्वेश्चन आया है आपका सेम टू सेम। वो क्वेश्चन क्या आपको मैं लिखा देता हूँ और करना आपको है वो क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपका कि किसी समांतर श्रेणी के, किसी समांतर श्रेणी के दूसरे और तीसरे, दूसरे और तीसरे पद क्रमशः है चौबीस तथा अट्ठाईस हो तो, चौबीस तथा अट्ठाईस हो तो श्रेणी के पहले, श्रेणी के पहले इकसठ पदों का योग ज्ञात कीजिए। कितने पदों का योग ज्ञात करना है? इकसठ का। हमने जो क्वेश्चन किया था उसमें कितने पदों का योग ज्ञात किया हमने? इक्यावन का। हमारे वाले क्वेश्चन में द्वितीय पद और तीसरे तृतीय पद दिया होता है। इस क्वेश्चन में भी कौन सा पद दिया हुआ है? दूसरा पद और तीसरा पद दिया और इकसठ पदों का योगफल ज्ञात करना है। सेम इसी प्रकार से करना है आपको, और आपको इस क्वेश्चन को करके कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है। यह था अपना क्वेश्चन नंबर पाँच, और इससे संबंधित जो बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आया है अभी आपका दो हज़ार बीस में, वो क्वेश्चन भी मैंने आपको बता दिया है। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पर। तो देखो क्वेश्चन नंबर छः क्या है। क्वेश्चन नंबर छः को देखो। क्वेश्चन नंबर छः है अपना किसी समांतर श्रेणी का, किसी समांतर श्रेणी का प्रथम एवं अंतिम पद, प्रथम एवं अंतिम पद क्रमशः है सत्रह और तीन सौ पचास है। यदि सार्व अंतर नौ हो तो, यदि सार्व अंतर नौ हो तो, यदि सार्व अंतर नौ हो तो श्रेणी में पदों की संख्या कितनी है? श्रेणी में पदों की संख्या कितनी है? पदों की संख्या कितनी है तथा उनका योग क्या है? तथा उनका योग क्या है? ये अपना क्वेश्चन। किस किसी समांतर श्रेणी का प्रथम और अंतिम पद दिया हुआ है हमें सत्रह और तीन सौ पचास। यदि सार्व अंतर नौ हो तो श्रेणी में पदों की संख्या कितनी है और उनका योग क्या है? तो प्रथम पद ए बराबर तो कितना दिया हुआ है सत्रह, और अंतिम पद ए एन या एल बराबर कितना दिया हुआ है तीन सौ पचास। सार्व अंतर डी बराबर कितना दिया हुआ है नौ। सबसे पहले निकालेंगे हम पदों की संख्या। पदों की संख्या निकालने के लिए ए एन बराबर A plus N minus one into D, इस सूत्र से हम पदों की संख्या निकालेंगे। तो ए एन का मान तो क्या है तीन सौ पचास, एक का मान सत्रह प्लस एन का मान हमें निकालना है, डी का मान नौ। तो तीन सौ पचास बराबर सत्रह प्लस नौ को एन से गुणा करेंगे नौ एन, नौ को माइनस एक से करेंगे माइनस का नौ। तो तीन सौ पचास बराबर सत्रह में से नौ घटाएंगे कितना आएगा आठ प्लस नौ एन। हमें तो एन का मान निकालना है तो आठ को इस तरह भेज दे देते हैं। तो तीन सौ पचास माइनस आठ बराबर नौ एन। तीन सौ पचास में से आठ घटाएंगे तो तीन सौ बयालीस बराबर नौ एन। हमें तो एन का मान निकालना है तो नौ का भाग दे देते हैं इसमें। तो तीन सौ बयालीस बट्टा नौ बराबर एन। तीन सौ बयालीस में भाग देते हैं नौ का, नौ चौक छत्तीस, सॉरी ज़्यादा गया ना ये तो नौ तीस सत्ताईस, कितना नौ तीस सत्ताईस, तो सात दो नौ अंटा बहत्तर, कितना आएगा अड़तीस। एन का मान कितना आएगा अड़तीस। ये है किसका मान, एन का मान। एक तो हमें एन का मान निकालना था तो पदों की संख्या तो निकाल ली हमने। तो अतः पदों की संख्या बराबर कितनी है? अड़तीस। अब हमें क्या निकालना है? योगफल निकालना है। योगफल निकालने के लिए एस एन बराबर एन बटा दो प्रथम पद और अंतिम पद हमें दिया हुआ है तो प्रथम पद और अंतिम पद वाला सूत्र लगा देते हैं। एन का मान कितना आ गया? अड़तीस बराबर अड़तीस बटा दो, प्रथम पद का मान कितना है? सत्रह प्लस एल का मान कितना है? अंतिम पद का मान तीन सौ पचास। एस अड़तीस बराबर दो से काट देते हैं अड़तीस को तो कितना आएगा? उन्नीस, तो उन्नीस गुणा इनको जोड़ेंगे तो कितना आएगा? तीन सौ सड़सठ। उन्नीस को तीन सौ सड़सठ से गुणा करो तो उन्नीस को तीन सौ सड़सठ से गुणा करेंगे तो आएगा छः हज़ार नौ सौ तिहत्तर। कितना आएगा? छः हज़ार नौ सौ तिहत्तर। तो अतः समान्तर श्रेणी के अड़तीस पदों का योगफल छः हज़ार नौ सौ तिहत्तर है। कितना है? छः हज़ार नौ सौ तिहत्तर। यह था अपना क्वेश्चन नंबर छः। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात पर। तो देखो क्वेश्चन नंबर सात क्या है। क्वेश्चन नंबर सात है कि एक से एक हजार के बीच तीन से भाज्य विषम संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर सात क्या है कि एक से एक हजार के बीच तीन से भाज्य विषम संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन है आपका। एक से एक हजार के बीच तीन से भाज्य विषम संख्या लेनी है। सबसे पहले हम लेते हैं कि एक से एक हजार के बीच तीन से भाज्य संख्या। सबसे पहले हम लेते हैं कि तीन से भाज्य संख्या कौन कौन सी है। तो तीन से भाज्य तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह इस प्रकार से चलेगी कहाँ तक? नौ सौ निन्यानवे तक। ये तो आ गई आपकी तीन से भाज्य संख्या। अब तीन से भाज्य विषम संख्याओं की बात करते हैं तो एक से एक हजार के बीच तीन से भाज्य विषम संख्याएं, तीन से भाज्य विषम संख्याएं। तो विषम संख्याएं देख लो, तीन भी विषम है, छः नहीं है, नौ है, बारह नहीं है, पंद्रह है, इस प्रकार से चलते चलते नौ सौ निन्यानवे भी क्या है, विषम संख्या। तो ये आपकी क्या बन गई, समांतर श्रेणी बन गई। यहाँ से एक का मान तो क्या है, तीन है, डी का मान नौ माइनस तीन बराबर छः, एन या एल अंतिम पद कितना है, नौ सौ निन्यानवे, एन का मान नहीं है हमारे पास में एक तो। तो योगफल निकालने के लिए सबसे पहले हमें एन का मान निकालना पड़ेगा। एन का मान निकालने के लिए एनवा पद का सूत्र लगाना है आपको, तो लगा दो। ए एन का मान कितना है, नौ सौ निन्यानवे, एक का मान तीन प्लस एन का मान हमें निकालना है, डी का मान छः, नौ सौ निन्यानवे बराबर तीन प्लस छः को एन से गुणा करेंगे छः एन माइनस छः, नौ सौ निन्यानवे बराबर तीन माइनस छः तो माइनस तीन प्लस छः एन। हमें एन का मान निकालना है तो तीन को इस तरफ भेज देते हैं, तो नौ सौ निन्यानवे प्लस तीन बराबर छः एन। नौ सौ निन्यानवे में तीन जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक हज़ार दो बराबर छः एन। एन का मान निकालना है तो एक हज़ार दो में किसका भाग दे देते हैं, छः का भाग दो, एक हज़ार दो में छः का, छः एकम छः, चार जीरो छः छः छत्तीस, चार दो तो सात छिक है बयालीस, तो कितना आ रहा है एक सौ सड़सठ बराबर एन। तो यहाँ पर एन का मान कितना आ गया, एक सौ सड़सठ, मतलब कि पदों की संख्या कितनी आ गई आपके पास में, एक सौ सड़सठ। अब हमें इसका योगफल निकालना है, तो देखो योगफल, योगफल के लिए हम सूत्र लगा देते हैं एस एन बराबर एन बट्टा दो ए प्लस एल, क्योंकि अपने पास में अंतिम पद है तो हम यही सूत्र लगा देते हैं। एन का मान कितना है, एक सौ सड़सठ बराबर एक सौ सड़सठ बट्टा दो, एक का मान तीन प्लस एल का मान नौ सौ निन्यानवे, तो एक सौ सड़सठ बट्टा दो गुणा नौ सौ निन्यानवे में तीन जोड़ेंगे तो एक हज़ार दो, काट देते हैं इसको, कितना आएगा पाँच सौ एक। तो एस एक सौ सड़सठ बराबर एक सौ सड़सठ गुणा पाँच सौ एक, एक सौ सड़सठ को पाँच सौ एक से गुणा करो, एक सौ सड़सठ को पाँच सौ एक से गुणा करो, एक सौ सड़सठ को पाँच सौ एक से गुणा करेंगे तो कितना आएगा तिरासी हज़ार छः सौ सड़सठ, कितना आएगा तिरासी हज़ार छः सौ सड़सठ। तो अतः समांतर श्रेणी अतः एक से एक हजार के बीच तीन से भाज्य विषम संख्याओं का योगफल तिरासी हजार छः सौ सड़सठ है, तिरासी हजार छः सौ सड़सठ है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर सात। ये था अपना क्वेश्चन नंबर सात। इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन अगर एग्जाम्पल में है, कहीं पर भी आपको मिलता है तो और कर लेना आप इसी प्रकार से। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। तो देखो क्वेश्चन नंबर आठ क्या है। क्वेश्चन नंबर आठ है कि एक समांतर श्रेणी में प्रथम पद ए है, एक समांतर श्रेणी में प्रथम पद आठ है, एनवा पद तैतीस है, एनवा पद तैतीस है तथा पहले एन पदों का योग एक सौ तेईस है तथा पहले एन पदों का योग कितना है? एक सौ तेईस है। एन पदों का योग कितना है? एक सौ तेईस है। तो एन तथा सार्व अंतर डी को ज्ञात कीजिए। तो एन तथा सार्व अंतर डी को ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन को समझना है ढंग से। क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि समांतर श्रेणी में प्रथम पद कितना है? आठ है। एनवा पद क्या है? तैतीस है। एनवा पद या अंतिम पद तथा पहले एन पदों का योग एक सौ तेईस है तो एन तथा सार्व अंतर डी को ज्ञात कीजिए। प्रथम पद ए बराबर कितना दिया हुआ है आपको? आठ, और एनवा पद मतलब ए एन या अंतिम पद दिया हुआ है कितना? तैतीस, और एस एन बराबर प्रथम एन पदों का योग कितना दिया हुआ है? एक सौ तेईस। एस एन बराबर क्या लिख सकते हैं हम? एन बटा दो ए प्लस एल बराबर एक सौ तेईस।
एन का मान अपने पास में है नहीं, ये निकालना है। ए का मान कितना है? आठ है, प्लस अंतिम पद कितना है? तैतीस है, बराबर एक सौ तेईस। एन बट्टा दो गुणा तैतीस में आठ जोड़ेंगे कितना आएगा? इकतालीस बराबर एक सौ तेईस। इकतालीस गुणा में है, इस तरफ जाएगा तो भाग में, तो एन बटा दो बराबर चार सौ तेईस बटा इकतालीस, चार सौ तेईस बटा इकतालीस। अब देखो दो किस में है, यहाँ पर गुणा में है, नहीं सॉरी भाग में है, तो इस तरफ जाके गुणा में हो जाएगा। तो देखो एन बराबर चार सौ तेईस बट्टा इकतालीस गुणा दो। अब इसको दो से गुणा करवा के आपको किसका भाग देना है? इकतालीस का भाग देना है। तो दे दो इकतालीस का भाग इसमें, पहले दो से गुणा करवा देते हैं इसको। सॉरी ये चार सौ तेईस नहीं एक सौ तेईस है, यहाँ पर कितना है? एक सौ तेईस। एक सौ तेईस को दो से गुणा करो, एक सौ तेईस को दो से तीन दूनी छः, दो दूनी चार, दो बट्टा इकतालीस। इकतालीस का भाग देंगे तो इसमें कितना आएगा? छः। कितना आएगा? छः। ये आ गया अपने पास में किसका मान? एन का मान। किसका मान आ गया? एन का मान। हमें किसका मान और निकालना है? डी का मान और निकालना है। डी का मान तो देखो चूंकि ए एन बराबर कितना दिया हुआ है हमें? तैतीस। ए एन बराबर क्या लिख सकता हूँ मैं? A plus N minus one into D बराबर तैतीस। ए का मान कितना है? आठ, प्लस एन का मान कितना है? छः माइनस एक, डी का मान हमें निकालना है तैतीस। आठ प्लस छः में से एक उठाएंगे तो पाँच डी बराबर तैतीस। आठ को इस तरफ भेज देते हैं तो किस में हो जाएगा? माइनस में। पाँच डी बराबर तैतीस माइनस आठ, पाँच डी बराबर तैतीस में से आठ घटाएंगे कितना आएगा? पच्चीस। तो डी बराबर पच्चीस बट्टा पाँच, पच्चीस में पाँच का भाग देंगे तो कितना आएगा? पाँच। तो डी का मान कितना आ गया? पाँच। तो अतः एन बराबर तो आ रहा है छः और डी बराबर आ रहा है पाँच। हमें इस क्वेश्चन में एन और डी का मान ही ज्ञात करना था। यह था अपना क्वेश्चन नंबर आठ।